वहीं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने विपक्षी एकता पर तंज कसा है। सम्राट ने कहा है कि सभी भ्रष्टाचारी एक जगह एकजुट हो रहे हैं, किसी को पीएम, किसी को राष्ट्रपति तो किसी को सीएम बनने का लालच है, लेकिन उनके लालच की पूर्ति नहीं होने वाली है।
सब लोग वहां भ्रष्टाचारी एक हो रहे हैं। लालू प्रसाद जी से जाकर चरणों में उन्होंने पहला काम आदरणीय नीतीश बाबू उनके चरणों में गिरे, फिर वहां से वो राहुल गांधी के पास गए, राहुल गांधी के पास केजरीवाल के पास गए। तो ये सारे को आप जब देखेंगे तो ये सारे लोग इस देश में भ्रष्टाचार के प्रतीक बन चुके हैं।
और न्यूज रूम से संपादक अशोक मिश्र हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। अशोक जी, बीजेपी भले ही हमलावर है, लेकिन cm nitish kumar की मुहिम अब रंग लाने लगी है। अशोक जी।
बिल्कुल, देखिए रश्मि, मुख्यमंत्री nitish kumar का आज दिल्ली दौरा का तीसरा दिन है और अंतिम दिन है, लेकिन आज भी भर दिन cm nitish kumar काफ़ी व्यस्त हैं और अपने Mission 2024 को कामयाब करने के लिए प्रयासरत हैं। जैसा कि हमने अपने दर्शकों को बताया था कि पहले दिन उन्होंने राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मुलाकात की, कल उनकी मुलाकात मल्लिकार्जुन खड़गे जो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, राहुल गांधी जी से मुलाकात हुई और फिर उसके बाद शाम में अरविंद केजरीवाल जो आप पार्टी के सर्वे सर्वा हैं और दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, उनके साथ उनकी मुलाकात हुई। और आज मुख्यमंत्री ने अभी डी राजा जो सीपीआई के राज्य, सीपीआई के राष्ट्रीय महासचिव हैं, उनसे उनकी मुलाकात हो गई है, खत्म हो गई है, उन लोगों की बातचीत खत्म हो गई है। और फिर वामपंथी दल के जो अन्य नेता हैं, सीपीएम के सीताराम येचुरी से भी उनकी मुलाकात होगी और फिर आज मुख्यमंत्री वापस दिल्ली लौटेंगे। तो मुख्यमंत्री ने जो यह कार्यक्रम बनाया था उस कार्यक्रम की भनक मीडिया को भी नहीं लगने दी थी और इसलिए कि मुख्यमंत्री ने जो पिछले साल दौरा किया था तो उसके बाद एक तरह से कहिए कि विपक्षी एकता की जो रफ्तार थी वो धीमी हो गई थी और बार-बार नीतीश को भी कटघरे में खड़ा किया जा रहा था कि उनकी मुहिम पर पानी फेर दिया है विपक्षी दल के नेताओं ने ही। लेकिन नीतीश अपने मिशन में लगे रहे और यही वजह रही कि इस बार नीतीश का मिशन काफ़ी कामयाब दिख रहा है। इसलिए सबसे बड़ी कामयाबी है कि नीतीश चाहते थे कि विपक्षी दलों की एकता में मुख्य रूप से कांग्रेस को अपनी भूमिका का निर्वाह करना चाहिए और कांग्रेस को इसमें पहल करनी चाहिए, कांग्रेस को आगे आना चाहिए और ठीक वही हुआ। मुख्यमंत्री की सलाह को कांग्रेस के लीडरशिप ने माना है और मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी ने खुद स्वीकार किया कि नीतीश के साथ जो बातचीत हुई वह बातचीत ऐतिहासिक रही और समान विचारधारा वाले दलों को एक मंच पर लाने का प्रयास कांग्रेस भी करेगी। प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार को लेकर के भी विपक्षी दलों ने साफ तौर पर कहा है कि यह अभी मुद्दा नहीं है, असली मुद्दा है कि विपक्षी एकता किस तरह से बने और केंद्र से बीजेपी को सत्ता से बेदखल किया जाए। उसी अभियान के तहत मुख्यमंत्री आज दिल्ली में हैं और उन्होंने वामपंथी दलों के नेताओं से मुलाकात की है और फिर कुछ अन्य जो नेता हैं उनसे मुलाकात करके आज देर शाम यानी कि रात के आठ बजे मुख्यमंत्री दिल्ली से वापस लौटेंगे। लेकिन इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि हम हालांकि 2024 के लोकसभा चुनाव में अभी एक वर्ष की देरी है, लेकिन nitish kumar ने जो अपने मुहिम को छेड़ा है वह मुहिम अब रंग दिखा रहा है और कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री का मिशन अब कामयाब होता दिख रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल अशोक जी, सही कहा आपने।
रश्मि
cm nitish kumar का मिशन कहीं ना कहीं अब रंग लाता हुआ नजर आ रहा है और पहले कांग्रेस पार्टी से मुलाकात, आप से मुलाकात और अब वामपंथी दलों से मुलाकात। लग रहा है कि अब मुलाकात का सिलसिला जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है, ये अपने मकसद तक पहुंचने में बस थोड़ी सा, थोड़ी सी जो देरी है वो रह गई है, इसे हम कह सकते हैं।
बिल्कुल, देखिए, हम मुख्यमंत्री ने और विपक्षी नेताओं ने कहा है कि यह सिलसिला अभी जारी रहेगा और कई बैठकें इसकी होंगी, फिर सामूहिक रूप से सभी दल आएंगे। यो मुख्यमंत्री nitish kumar को अप्रत्यक्ष रूप से यह जिम्मेदारी मिली है कि विपक्ष के अन्य नेताओं से भी वो संपर्क करें और मुख्यमंत्री ये कर भी रहे हैं। अब जो दक्षिण के नेता हैं, चाहे तेलंगाना के मुख्यमंत्री हों, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हों या फिर तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हों और या फिर पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी हों, सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव हों, इन सभी दलों के नेताओं से सीएम बात करेंगे और एक सबसे पहले एक माहौल बनाने की ज़रूरत होती है, एक मुद्दे पर सबको लाने की ज़रूरत है और जब सभी नेताओं इस मामले में सहमत होंगे एकजुट होने के लिए, तो उसके बाद उम्मीद की जा सकती है कि जो विपक्षी धड़ा है वो एक मंच पर आएगा और उसके बाद फिर उसकी रफ्तार तेज होगी। हालांकि विपक्षी दलों में भी मतभेद हैं, कांग्रेस को लेकर के मतभेद थे, कई दल ऐसे थे जो कांग्रेस के नेतृत्व को स्वीकार करने के मूड में नहीं थे और कुछ कांग्रेस की ऐसी थी कि वो अपने नेता को ही प्रधानमंत्री के रूप में प्रोजेक्ट करने पर आमादा थी। लेकिन राहुल गांधी की सदस्यता समाप्त होने के बाद कांग्रेस भी अब यह मान रही है कि सबसे पहला मुद्दा विपक्ष का, विपक्षी एकता है और किसी भी कीमत पर यह कह सकते हैं कि केंद्र की सरकार से बीजेपी को बेदखल करना है। इसलिए दो कदम पीछे कांग्रेस भी हटी है और अब विपक्षी दलों के नेता भी आगे बढ़े हैं। तो उम्मीद की जा सकती है कि नीतीश ने जो मुहिम चलाई है वो मुहिम अपने गंतव्य तक पहुंचेगी, अपने मुकाम तक पहुंचेगी। रश्मि।
बिल्कुल बिल्कुल अशोक जी, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। और आगे आने वाले दिनों में देखना यह भी महत्वपूर्ण होगा कि cm nitish kumar की ये जो पहल है विपक्षी एकजुटता की, सभी को एक मंच पर लाने की, ये पहल कितना रंग लाती है ये वक्त के साथ पता चलेगा। और।